इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Icikinase 1.5 MIU injection एक ऐसी दवा है जिसका इस्तेमाल रक्त वाहिकाओं में बनने वाले हानिकारक रक्त के थक्कों को तोड़ने के लिए किया जाता है। यह ऐसे रोगियों के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है जो हाल ही में हार्ट अटैक से पीड़ित हुए हैं। इसका इस्तेमाल पल्मोनरी एम्बोलिज्म और स्ट्रोक जैसी स्थितियों के इलाज में भी किया जाता है। Icikinase 1.5 MIU injection को डॉक्टर की देखरेख में एडमिनिस्टर किया जाता है। आपका डॉक्टर आपके लिए दवा की खुराक और अवधि निर्धारित करेगा। जब तक आप स्थिर नहीं हो जाते, तब तक डॉक्टर आपकी कंडीशन की नियमित रूप से निगरानी कर सकता है। इस दवा के इस्तेमाल से इंजेक्शन वाली जगह पर खून निकलना, मिचली आना, एलर्जिक रिएक्शन और ब्लड प्रेशर में कमी हो सकता है। इसके कारण आपके ब्लीडिंग का जोखिम भी बढ़ सकता है। आपका डॉक्टर दवा देने से पहले इससे जुड़े Fayde और जोखिमों के बारे में बताएगा। आपको इस इंजेक्शन के बाद भी दीर्घकालीन इलाज के लिए डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह अनुसार अपनी अन्य सभी दवाएं जारी रखनी चाहिए। इस दवा का इस्तेमाल कुछ लोगों के लिए सावधानीपूर्वक किया जाता है, इसलिए अगर आप किसी ब्लीडिंग विकार से या लिवर या किडनी की किसी बीमारी से पीड़ित हैं तो आपको अपने डॉक्टर को सूचित करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं और आप नियमित रूप से जो दवा ले रही है उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।